नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
कोरोना महामारी की तीसरी लहर के कारण बंदिशें फिर बढ़ने लगी है। महाराष्ट्र सरकार ने 15 फरवरी तक स्कूल और कॉलेजों को बंद रखने का फरमान जारी कर दिया है। इस कारण पढ़ाई फिर से ऑनलाइन उपकरणों के भरोसे हो गई है, मगर यह हकीकत से काफ़ी दूर है। कोरोना काल में अधिकांश लोगों की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब है। ऐसे लोग स्मार्टफोन, कंप्यूटर, लैपटॉप और इंटरनेट जैसी सुविधाएं कहां से लाएंगे? यह सभी सुविधाएं ऑनलाइन शिक्षा के लिए अति आवश्यक है। इसलिए लॉकडाउन में कई गरीब छात्रों तक ऑनलाइन शिक्षा नहीं पहुंच पाई थी। जिनके पास ऑनलाइन पढ़ाई के लिए संसाधन नहीं है, उनके बच्चों की तस्वीर तो यही है कि स्कूल खुले तो पढ़ाई शुरू और स्कूल बंद तो पढ़ाई भी बंद। केवल 20% छात्रों के पास ही एंड्रॉयड फोन उपलब्ध है। मनपा के अधिकांश स्कूल के विद्यार्थियों का बुरा हाल है। कोविड 19 महामारी के चलते पहली से आठवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए स्कूल का दरवाजा बंद हो गया है। मनपा के 80% विद्यार्थियों एवं उनका परिजनों की आर्थिक स्थिति एंड्रॉयड मोबाइल खरीदने के अनुकूल नहीं है। मनपा स्कूलों के सिर्फ 20% विद्यार्थियों के पास ही एंड्रॉयड मोबाइल है। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि महिलाएं घर परिवार का निर्वाह करते हुए कई क्षेत्र में अपनी उपस्थिति दर्ज करा रही है और नई ऊंचाइयों को छू रही है। आगे आकर वे प्रत्येक क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है। पारिवारिक सहयोग से वे दुनिया जीत सकती है। उन्होंने महिलाओं के प्रतिनिधिमंडल से महिलाओं की सुरक्षा संबंधित मुद्दों पर चर्चा की। इस अवसर पर पार्षद वीरेंद्र कुकरेजा, पार्षद मंथरानी, मंजू कुंगवानी, सरिता माने, पूजा मोरियानी, सुनीता मोहले, उषा धानी, सीमा मेश्राम, रति वंजानी, वंशिका केशवानी, साक्षी लालवानी इनकी मौजूदगी रही। सीताबर्डी कांग्रेस कमेटी की ओर से शिवसेना नेता लाल सिंह ठाकुर का अपनी मूल पार्टी कांग्रेस में शामिल होने तथा कांग्रेस कामगार सेल के विदर्भ प्रदेश के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने पर उनके जनसंपर्क कार्यालय नेताजी मार्केट सीताबर्डी Nagpur में पहुंचकर उनका स्वागत किया गया। इस अवसर पर ब्लॉक कांग्रेस 10 के उपाध्यक्ष विजय कुरवंशी, शहर कांग्रेस के महासचिव बाबूलाल साहू, कांग्रेस के वरिष्ठ पदाधिकारी अनिल दक्ष, सूरज शर्मा, राजा मिश्रा, मुकुंद घरत, अजय कुर्यवंशी, मोना मिश्रा, उमेश चौहान, सोनू कुरवाने, तुषार पुनवटकर, राजू वानखेड़े आदि उपस्थित थे। All India occupational therapist association Nagpur chapter ने हाल ही में संयोजक डॉक्टर दीपक एशिया की अध्यक्षता में शहर में आयोजित जनरल बॉडी मीटिंग में अपना नया निकाय चुना।
बैठक में प्रख्यात चिकित्सकों ने भाग लिया। इस अवसर पर डॉक्टर पीपीयू के कॉमहाड़ के कोषाध्यक्ष और पूर्व अधीक्षक doctor Basant Thombre, doctor Sophia Azad, principal doctor Leena Deshpande, doctor Manish Bhavatkar, doctor Lokpriya Sakhare और अन्य मान्यवर उपस्थित थे। डॉक्टर दीपक एशिया ने पिछले कुछ वर्षों में Nagpur शाखा द्वारा की गई गतिविधियों की संक्षिप्त जानकारी दी। Feel good pain and rehab clinic Nagpur की senior occupational therapist doctor Sneha Godiani को संयोजक पद के लिए चुना गया। सीआरसी Nagpur से डॉक्टर अश्विनी दहात को सह संयोजक पद के लिए चुना गया। Cure connect multi speciality rehab centre में doctor Riddhi Kataria occupational therapist को कोषाध्यक्ष पद के लिए चुना गया। डॉक्टर रमेश बरसकर, दोस्तों Deepak Asia, doctor Sachin Sangole, doctor Vaishali Lokhande, doctor Alisha Tembhekar, doctor Yasmin Shaikh और डॉक्टर हुमेरा खान को कार्यकारी सदस्य चुना गया। नवनिर्वाचित निकाय का उद्देश्य न्यूरोलॉजी, बाल रोग, मनोचिकित्सा, एर्गोनॉमिक्स, ऑन्कोलॉजी आदि विभिन्न विषयों में नियमित सीएमई कार्यशालाएं, सेमिनार, कार्यशालाएं, सेमिनार आयोजित करने हैं। मान्यवरों ने नवनिर्वाचित कार्यकारिणी सदस्यों को बधाई और आगे के कार्यों में सफलता की शुभकामनाएं दी। शहर अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख की अध्यक्षता में अल्पसंख्यक मोर्चा उत्तर Nagpur के अध्यक्ष बाबा नियाज अली के निवास स्थान पर प्रमुख पदाधिकारियों की एक बैठक ली गई। उत्तर मंडल की कार्यकारिणी जल्द बनाया जाए और आने वाले मनपा चुनाव की तैयारी में हर पदाधिकारी व कार्यकर्ता तैयार रहे और हर बूथ स्तर पर चुनाव स्तर पर कार्य करे। इस आधे के निर्देश अध्यक्ष ने दिए। लोगों की समस्या और लोगों के बीच में जाकर कार्यकर्ताओं को जनसंपर्क करना होगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की पहल से हसनबाग जैसे मुस्लिम बहुल इलाके में 1200 लोगों को पट्टे देना, पानी की समस्या को सुलझाना, स्वच्छ Nagpur सुंदर Nagpur प्रकल्प के अंतर्गत किए गए कार्यों के बारे में लोगों को जानकारी देना और अल्पसंख्यकों तक प्रशासन के कार्यों की जानकारी पहुंचाना, चुनाव की तैयारी में लगने जैसे कार्य कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को करने होंगे। इस बैठक में Nagpur शहर अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख, भाजपा Nagpur शहर मंत्री लाला कुरैशी, पूर्व राष्ट्रीय सचिव शेख फिरोज, Nagpur शहर महामंत्री इरशाद हुसैन, राशिद काजी, छोटे साहब खान, संपर्क प्रमुख मोहम्मद रशीद शेख, उत्तर मंडल बाबा अली, युवा उपाध्यक्ष सलमान खान आदि उपस्थित थे। भारत की पहली लोकसभा के सदस्य एवं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री दादा साहेब कन्नमवार की 122वीं जयंती के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने विधान भवन परिसर में स्थित उनके पुतले पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया। इस अवसर पर पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये, राजेंद्र बढ़िये, मुकुंद अडवार, विनोद अकुलवार, रमेश गट्टेवार, अन्नाजी गुड़ेवार, सदाशिव हुवरेकर, वजलवार, पुष्पा बढ़िये और बड़ी संख्या में मनपा अधिकारीगण उपस्थित थे।
महापौर दयाशंकर तिवारी का एक वर्ष का कार्यकाल 7 जनवरी को सफलतापूर्वक पूरा हुआ। इस एक वर्ष के कार्यकाल में महापौर दयाशंकर तिवारी के नेतृत्व में Nagpur महानगर पालिका ने शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण के क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की है। इस बारे में और अधिक जानकारी देने के लिए रविवार 9 जनवरी को रामदासपेठ के होटल सेंटर पॉइंट पर पत्रकार सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस दौरान उप महापौर मनीषा धवड़े, स्थायी समिति अध्यक्ष प्रकाश भोयर, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, पूर्व महापौर और नगर सेवक संदीप जोशी, महिला एवं बाल कल्याण समिति की अध्यक्षा दिव्या धुर्डे, पूर्व सत्तारूढ़ दल के नेता और नगर सेवक संदीप जाधव, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष और नगर सेवक विजय झलके, प्रदीप पोहाने, बाल्या बोरकर, वरिष्ठ पार्षद सुनील अग्रवाल आदि मान्यवर उपस्थित थे। महापौर ने बताया कि शिक्षा विभाग ने आकाशा फाउंडेशन के सहयोग से छह विधानसभा क्षेत्रों में केजी वन व केजी टू अंग्रेजी की कक्षाएं शुरू की। इन सभी स्कूलों को अभिभावकों की अच्छी प्रतिक्रिया मिली है और सभी कक्षाओं में दाखिले पूरे हो चुके हैं। छात्रों को शिक्षण सामग्री उपलब्ध करा दी गई है और ऑनलाइन कक्षाएं भी शुरू कर दी गई है। इसके अलावा मनपा प्रशासन की विभिन्न क्षेत्रों में उपलब्धियों पर मान्यवरों ने प्रकाश डाला। हाल ही में महिला कांग्रेस कमेटी की प्रदेश अध्यक्षा संध्या सवालाखे ने Nagpur शहर महिला कांग्रेस अध्यक्ष के पद पर जुझारू नेतृत्व के लिए नैश नुसरत अली की नियुक्ति की थी। इस नियुक्ति पर प्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी महासचिव कांता पराते के नेतृत्व में महिला कांग्रेस के पदाधिकारियों ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले का अभिनंदन किया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से नंदा देशमुख, सचिव शहर कांग्रेस कमेटी सुषमा डांगे, अध्यक्ष दक्षिण पश्चिम Nagpur लीना कटारे, रोशनी निखारे, नंदा अतकरे, रंजना कड़ुकर आदि पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। तहसील पुलिस थाने में पुलिस की दक्षता समिति की बैठक का आयोजन किया गया। यह बैठक पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार व डीसीपी गजानन राजमाने के निर्देशन पर आयोजित की गई। इस मीटिंग में पांच पौली, लकड़गंज, कोतवाली तहसील व गणेशपेठ पुलिस थाना परिसर के सर्राफा व्यापारियों ने भाग लिया। इस अवसर पर पुलिस द्वारा सराफा व्यापारियों को कई प्रकार के दिशा निर्देश और चोरी से संबंधित माल को नहीं खरीदने की हिदायत दी। व्यापारियों को पुलिस ने निर्देश दिए कि किसी भी सोने व चांदी के आभूषण को ग्रहण करते समय पहचान पत्र, एड्रेस प्रूफ, व्यक्ति का फोटो अवश्य ले। सोने चांदी के आभूषण ग्रहण करते समय रसीद अवश्य बनाएं। सोने चांदी के आभूषण की खरीदी और गिरवी करते समय सारा लेन देन चेक द्वारा करें। ग्राहकों से आभूषणों के बिल की रसीद भी अवश्य ली जाए। किसी कारण से अगर आभूषणों के बिल की रसीद ना हो तो गहना खरीदारी करने वाले ग्राहक से इस बारे में कागज पर बयान जरूर लिखवा लें। गिरवी करते समय गिरवी रखे हुए आभूषणों के व ग्राहकों के फोटो जरूर लिए जाए। सोने चांदी के आभूषण खरीदी करने के लिए व्यापारियों के पास जीएसटी नंबर होना अनिवार्य है।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। Nagpur शहर में दिन ब दिन होते विस्तार और बढ़ती आबादी के मद्देनजर शहर के विभिन्न हिस्सों में अग्निशमन केंद्र की सुविधा होना जरूरी है। इस सिलसिले में Nagpur महानगर पालिका शहर के अलग अलग हिस्सों में दमकल केंद्रों की संख्या बढ़ा रही है। पूर्व Nagpur एक घनी आबादी वाला इलाका है। वाठोड़ा में बन रहा फायर स्टेशन पूर्व Nagpur में सुरक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इस आशय के विचार महापौर दयाशंकर तिवारी ने व्यक्त किए। वे स्थानीय वाठोड़ा सालासार विहार वार्ड 26 स्थित अग्निशमन केंद्र के भूमि पूजन कार्यक्रम के दौरान भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े, उप महापौर मनीषा धावड़े, मनपा में नेता प्रतिपक्ष तानाजी वनवे, अग्निशमन समिति के अध्यक्ष दीपक चौधरी, परिवहन समिति के अध्यक्ष जितेंद्र कुकड़े, वार्ड 26 के पार्षद व कार्यक्रम के आयोजक एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम, पूर्व उप महापौर एवं पार्षद मनीषा कोठे आदि उपस्थित थे। महापौर ने कहा कि Nagpur शहर के बढ़ते क्षेत्रफल और बढ़ती आबादी को देखते हुए राज्य सरकार ने शहर के लिए तेरह दमकल केंद्र स्वीकृत किए हैं। इसी कार्यक्रम में वाठोड़ा में दसवें दमकल केंद्र का भूमि पूजन किया गया है। पहले लकड़गंज में एक ही अग्निशमन केंद्र था, इसलिए पूरे Nagpur में अतिरिक्त अग्निशमन केंद्रों का प्रबंध किया जा रहा है। अखंड विचार मंच की ओर से मानकापुर के प्राचीन शिव मंदिर में संगीतमय श्री राम कथा का आयोजन किया गया। कथा के अंतिम दिन में रावण वध व राम राज्याभिषेक का प्रसंग चित्रकूट धाम निवासी राजन महाराज ने भक्तों के समक्ष प्रस्तुत किया। इसी के साथ श्री राम कथा समापन भी हुआ। यजमान आशीष गुप्ता, अजीत मिश्रा, नगर सेवक संदीप जाधव, संजय पांडे, अजय पांडे, श्रीकांत देशमुख, विनोद ढोबले, अलकेश येरखेड़े ने व्यासपीठ का पूजन किया। मंच के अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने कथावाचक का सत्कार किया तथा आभार प्रदर्शन किया। कलमना क्षेत्र में एशिया के सबसे बड़े बाजार के रूप में सहकार महर्षि बाबा साहेब केदार ने बनवाया। करदाताओं को अधिकतम राहत और सुविधाएं कैसे मिले, इसे ध्यान में रखते हुए कई अहम फैसले लिए गए, लेकिन मार्केट कमेटी भ्रष्टाचारियों के हाथ में होने का आरोप पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा भाई खोपड़े ने लगाया है।
उन्होंने कहा कि पिछली सरकार की जांच रिपोर्ट में प्रतिनिधियों पर भ्रष्टाचार के कई आरोप साबित हुए हैं। खोपड़े ने कहा कि कलमना बाजार समिति में सत्ता में बैठे लोग भ्रष्टाचार में लिप्त है। यहाँ पिछले पाँच वर्षों में भ्रष्टाचार के कई मामले सामने आए हैं। इसकी जांच के लिए सरकार ने खंडागले समिति नियुक्त की है और जांच जारी है। विधायक खोपड़े ने कहा कि हालांकि कृषि उपज मंडी समिति के पास 1000 करोड़ रुपए से अधिक की राशि जमा है, फिर भी एशिया की सबसे बड़ी बाजार समिति में सुविधाएं नदारद है। किसानों के दम पर यह बाजार संचालित होता है। उस किसान का माल भी यार्ड में पड़ा रहता है। बारिश में अक्सर करोड़ों रुपए का माल खराब हो जाता है। इससे क्षेत्र के किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ता है, जो कि अनुचित है। कोरोना की संभावित तीसरी लहर के खतरे के मद्देनजर केंद्र और राज्य सरकारों के निर्देशानुसार 10 जनवरी से Nagpur में स्वास्थ्य कर्मियों, फ्रंटलाइन वर्कर्स और 60 वर्ष और उससे अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए बूस्टर डोज लगाने की शुरुआत की गई। पहले दिन पांचपावली महिला अस्पताल में पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत और महापौर दयाशंकर तिवारी की मौजूदगी में स्वास्थ्य कर्मियों के पहले समूह को डॉक्टर दीपांकर भिवगड़े और उनकी टीम ने बूस्टर डोज का टीका लगवाया। इस दौरान पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने नागरिकों से वैक्सीन का बूस्टर डोज लेने की अपील की। इस दौरान स्वयं पालक मंत्री नितिन राउत ने भी बूस्टर डोज लिया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने पुष्पगुच्छ देकर उनका अभिनंदन किया। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 60 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों और स्वास्थ्य कर्मियों के साथ साथ फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए बूस्टर डोज लगाने की घोषणा की है। नागरिकों को यह डोज निःशुल्क दिया जा रहा है। उन्होंने नागरिकों से इसका पूरा लाभ उठाने की अपील की। इस अवसर पर जिलाधिकारी आर विमला, मनपा के अपर आयुक्त दीपक कुमार मीना, राम जोशी, चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर, सहायक आयुक्त अभिजीत बाविस्कर आदि उपस्थित थे। GH Raisoni school of business management और दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र की संयुक्त पहल से रंगोली स्पर्धा का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के लिए केंद्र के उप संचालक गौरी मराठे ने तकनीकी सहायता उपलब्ध कराई। कई महाविद्यालयों के विद्यार्थियों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। रंगोली स्पर्धा के क्षेत्र में जाने माने कलाकार चंद्रकांत घारोटे तथा रोहिणी घारोटे के स्पर्धा जज के तौर पर आमंत्रित किया गया था तथा उन्होंने भी एक विशाल रंगोली बनाकर अपनी कला का प्रदर्शन किया। इस स्पर्धा के विजेता वैष्णवी खारपुरकर, रक्षा समर्थ तथा अंजलि वारुटकर रहे। इस अवसर पर GH Raisoni school business management की संचालिका डॉक्टर सोफिया अंसारी, माधुरी बरुआ, अधिष्ठाता, विद्यार्थी सांस्कृतिक कार्यक्रम विभाग के शिक्षकगण प्रमुखता से उपस्थित थे। भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी Nagpur महानगर की ओर से शहर में 75 जगह पर असंगठित कामगारों के लिए ई श्रम कार्ड शिविर, स्वास्थ्य हेल्थ कार्ड, यूनिवर्सल पास, सांसद हेल्थ कार्ड के शिविरों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में रविवार को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सिम्बोसिस कॉलेज के पास भव्य शिविर का आयोजन किया गया।
इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कामठी के विधायक टेकचंद सावरकर ने की। प्रमुख अतिथि के तौर पर विधायक कृष्णा खोपड़े उपस्थित थे। कार्यक्रम की शुरुआत में Nagpur सुधार प्रन्यास के विश्वस्त पार्षद संजय बगाले के साथ साथ गांव के सरपंच निकेश कातुरे, उप सरपंच संतोष तिजारे, नगर सेविका उप महापौर मनीषा कोठे एवं भाजपा कामगार आघाड़ी शहर अध्यक्ष नगर सेवक भास्कर पराते आदि नगर सेवकों सहित सभी मान्यवरों ने भारत माता और छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इसके पश्चात शिविर के आयोजकों द्वारा कार्यक्रम में उपस्थित सभी मान्यवरों का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। इस कार्यक्रम में प्रास्ताविक भाषण प्रस्तुत करते हुए कार्यक्रम के अध्यक्ष नगर सेवक भास्कर पराते ने शिविर के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी। साथ ही उन्होंने सभी असंगठित कामगारों को शिविर योजना के फायदों के बारे में विस्तार से बताया और शिविर का लाभ उठाने की अपील की। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में महामना पंडित मदन मोहन मालवीय भवन में महामना की मूर्ति के अनावरण के अवसर पर शनिवार 8 जनवरी को विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल की उपस्थिति में भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के अध्यक्ष तथा राज्यसभा सदस्य डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे के कर कमलों द्वारा किया गया। इस अवसर पर विश्वविद्यालय के कुलाधिपति प्रोफेसर कमलेश दत्त त्रिपाठी, कवि कुलगुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय रामटेक के कुलपति प्रोफेसर श्रीनिवास वरखेड़ी, कार्य परिषद के सदस्य प्रोफेसर योगेंद्र नाथ शर्मा, प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल, प्रतिकुलपति प्रोफेसर चंद्रकांत रागिट, अधिष्ठातागण, दूर शिक्षा निदेशालय के निदेशक डॉक्टर के बालराजू, विद्या परिषद के सदस्य, विश्वविद्यालय के शिक्षक अधिकारी एवं कर्मचारी गण उपस्थित थे। अनावरण कार्यक्रम में मंगलाचरण डॉक्टर जगदीश नारायण तिवारी द्वारा प्रस्तुत किया गया। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के अध्यक्ष तथा राज्यसभा सदस्य डॉक्टर विनय सहस्रबुद्धे ने विश्वविद्यालय की इस पहल को प्रासंगिक और महत्वपूर्ण बताते हुए कामना की कि विश्वविद्यालय शिक्षा के क्षेत्र में उत्तरोत्तर प्रगति करे। महामना की मूर्ति हमें अपने राष्ट्र के प्रति समर्पित भाव से कार्य करने की प्रेरणा देगी। दूर शिक्षा निदेशालय के निदेशक डॉक्टर के बालराजू ने कुलाधिपति, कुलपति, अतिथियों सहित समस्त उपस्थित मान्यवरों को धन्यवाद दिया। न्यू इतवारी रोड सराफा बाजार में नई सीमेंट रोड का नवीनीकरण हुआ था। अभी तो पूरी तरह रोड पर ट्रैफिक ठीक तरह से चालू भी नहीं हुआ है। रोड साइड में जो गट्टू लगाए गए हैं उसमें दो तीन इंच के गड्ढे हो गए हैं। रोड बनाने वाले किसी कर्मचारी या अधिकारी को बोलने के बाद भी इस बारे में कोई ध्यान नहीं दे रहा। रोड पर पानी की पाइपलाइन भी खराब है, जिससे पानी रोड पर जमा हो जाता है। इसके कोरोना काल में ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीमार होने का खतरा भी मंडरा रहा है। साथ ही लोगों को आवाजाही में भी परेशानी होती है। अतः स्थानीय नागरिक जनप्रतिनिधियों और प्रशासनिक अधिकारियों को इस समस्या से अवगत करा रहे हैं।
शनिवार को ऑरेंज सिटी बाइक राइडर संस्था के कुछ पदाधिकारी राज्य में छत्रपति शिवाजी महाराज के किलों के दर्शन के लिए रवाना हुए। इससे पूर्व गांधी गेट परिसर स्थित शिवाजी महाराज की प्रतिमा के पास महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के पदाधिकारियों ने छत्रपति शिवाजी महाराज की जय के नारे लगाते हुए इन युवाओं को बाइक से रवाना किया। इस अवसर पर मनसे प्रदेश सचिव हेमंत गडकरी एवं शहर अध्यक्ष विशाल बड़गे प्रमुखता से उपस्थित थे। बाइक सवारों को भगवा झंडा दिखाकर रवाना किया गया। इस अवसर पर मनसे दक्षिण विभाग अध्यक्ष गौरव पुरी, दक्षिण पश्चिम विभाग अध्यक्ष तुषार गिर्रे, विभाग उपाध्यक्ष उत्कृष्ट राइडर चेतन बोरकुटे, दक्षिण विभाग सचिव व राइडर लोकेश कामड़ी, शुभम श्रीवास्तव, जगत पटेल तथा अन्य मान्यवर उपस्थित थे। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर ढाई हजार से अधिक वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर साठ हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 11 मामलों में 11 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 8,400 रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत एक मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।